आज की इस वीडियो में हम आपको 2024 के हिसाब से पाकिस्तान की दस खुबसूरत तरीन एक्टरसेज के बारे में बताएंगे और साथ ही साथ बताएंगे इनकी जिंदगी से जुड़े कुछ दिल्चस्प हाकाइक तो वीवर्स वीडियो को पूरा देखें और अगर आपने अधकाराओं की लिस्ट में नमबर 10 पर आती है आईजा एवान एक पाकिस्तानी एक्ट्रेस और मोडल है आईजा एवान 10 अगस्त 1998 को कुरांची में पैदा हुई और इस वक्त इनकी उमर 25 साल है यह अपने वालदें की कलोती बेटी हैं और अपने वालदें के साथ कुरां शाजेल शोकत को आप रिसंट ड्रामा अदावत में देख चुके हैं शाजेल शोकत टीवी एक्ट्रेस होने के साथ साथ फेशन डिजाइनर भी हैं यह 24 मई 1997 को पैदा हुई यह पैदा तो पाकिस्तान में हुई लेकिन इनका बच्पन केनेडा में गुजरा इनके वालित क ज्यादा शोहरत रिसंट ड्रामा अदावत से मिली हैं और यह 24 की पूरकशिश अदाकाराओं में शामिल हैं नमबर 8 पर हैं सिद्र न्याजी सिद्र न्याजी को आप बहुत से ड्रामों में देख चुके हैं सिद्र न्याजी पाकिस्तानी शोबिस एंडेस्ट्री के उभर करती हुई और मशूर अदाकारा हैं इसके अलावा यह फेशन मोडल भी हैं इन्होंने बहुत कम अर्से में टीवी एंडेस्ट्री में अपना नाम कमाया है यह 4 देसंबर 1989 को लाहूर में पैदा हुई और इस वक्त इनकी उमर 34 यह सिद्र न्याजी अक्ट्रस होने के रही है और यह पाकिस्तान की पूरकशिश अदाकाराओं की लिस्ट में आठवी नंबर पर हैं नंबर साथ पर आती हैं नवाल सईद्र यह पाकिस्तानी एक्ट्रेस और मोडल है और इस वक्त बहुत से ड्रामों में काम कर चुकी हैं यह 30 स्थमबर 1998 को कुराची में पैदा साल है इन्होंने करियर की शुरुआ टीवी इश्टहारा से की जिसके बाद इन को ड्रामों में काम मिला और यह इस वक्त ड्रामा सीरियल जाने जहान में अपने अदाकारी दिखा रही है और यह पाकिस्तान की पूरकशिश अदाकाराओं की लिस्ट में शामिल है नंबर सि करियर का अगास 2008 में 16 साल की अमर में क्या था ड्रामों में काम करने के लावा यह फिल्मों में भी काम कर चुकी है और इन्होंने आइटम सौंग भी क्या हुआ है फिलहाल यह ड्रामा सीरियल खुमार में अपने अक्टिंग के जोहर दिखा रही है और यह 24 की खुबसूरत अधकाराओं में से एक हैं नमबर फाइव पर हैं सारा खान ड्रामा सीरियल नमक हराम में शानदार अधकारी करने वाली सारा खान पाकिस्तान की टॉप और मॉस्ट ब्यूटिफुल अधकाराओं में शामिल हैं सारा खान की पेदाश 14 जुलाई 1992 को सौधी अरब में हुई और इस वक्तिन की उमर 32 यर्स है इन्होंने अपने एक्टिंग करियर की शुरुआ दो हजार बारा में की और यह अब तक बहुत से ड्रामों में बहतरी नजाकारी कर चुकी हैं नमबर फॉर पर हैं युमना जैदी युमना जैदी पाकिस्तान की बहतरी एक्टरस और मॉड चुकी हैं इनको रिसेंट ड्रामा तेरे बिन से बहुत ज़्यादा शौरत मिली हैं और यह पाकिस्तान की पुरकशिश अदाकाराओं में से एक हैं नमबर थ्री पर हानिया आमिर हानिया आमिर 12 फरवरी 1997 को रावल पिंडी में पैदा हुई और यह पंजाबी और पक्तून फैमली से बिलॉंग करती हैं और यह पाकिस्तान की सबसे मशूर और सबसे ज़्यादा देखे जाने वाली अदाकाराओं में शुमार की जाती हैं और ड्रामा सेरियल तितली से शौपिस एंडिस्ट्री में डेबियू किया इनको सबसे ज़्यादा शोहरत रखने वाली और नमबर दो पर हैं दुर्रेफिशा सलीम, ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद और खई मादाकारी करने वाली अक्ट्रस दुर्रेफिशा आप पाकिस्तान की खुबसूरत तरी इन एक्ट्रसिस में शुमार की जाती हैं। इनके पैदाइस 14 जैनवरी 1996 को लाहूर में हुई और इस वक्त इनके उमर 28 साल है। इन्होंने अपने अक्टिंग करियर का आगाज ड्रामा सीरियल दिल रूबा में एक सुपोर्टिंग रोल से क्या था। लेकिन इनको सबसे ज़एदा शुहर ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी से मिली। इस ड्रामे के बाद ना सिर्फ पाकिस्तान में बलके प्रोसी मुलक भारत में भी बड़े पेमाने पर इनको शुहरत मिल गई। इसके बाद इनोंने जो भी ड्रामे किये इनके सब ड्रामे सुपर हीटरे हैं। दुरिफ फिशां दोहजार चोबीस में सबसे ज़्यादा देखे जाने वाले अदाकाराओं में शामिल हैं। और नमबर वन पर आती है हिबा बुखारी। इस वक्त ड्रामा सीरियल जोग सरकार और काबिल में अदाकारे करने वाली हिबा बुखारी नमबर वन पर हैं। यह 27 जुलाई 1993 को कुराची में पैदा हुई। इन्होंने अपने अक्टिंग करियर का अगास 2015 में नशर होने वाले ड्रामा सीरियल तेरी मरी जोड़ी से किया। इनकी शानदार अदाकारी और खुबसूरते के वज़ासे इनको मजीद ड्रामों में काम करने का मौका मिला। इनको सबसे ज्यादा शोहरो ड्रामा सीरियल दिवानगी से मिली। हिबा बुखारी पाकिस्तान की सबसे ज्यादा खुबसूरत तरीन अदाकाराओं में नमबर वन पर आती है। वीवर्ड्स आपको इन सब अक्ट्रिस में से कौन सी अक्ट्रस पसंद है हमें कॉमेंट में जुरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें और अपनी दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं कोई नई वीडियो के साथ तब तक के लिए लाँ आफिस टेक कियर।